दोस्तों नमस्कार। आजकल congress के अंदर लगातार एक बात चल रही है। बात ये चल रही है कि जो लोग दो बार लगातार चुनाव हारे हैं उनको congress के अंदर कंसीडर नहीं किया जाएगा। चर्चाएं ये चल रही हैं कि जिन लोगों ने दो बार लगातार चुनाव हार लिया विधानसभा का, अब क्योंकि विधानसभा का चुनाव नज़दीक है, एक अक्टूबर को हरियाणा के लिए विधानसभा का चुनाव होगा, पाँच सितंबर से नामांकन का काम शुरू हो जाएगा, चार अक्टूबर को मतों की गिनती होगी, यानी कि पाँच सितंबर से और एक अक्टूबर तक ये चुनाव का दौर चलेगा। पाँच सितंबर से बारह सितंबर तक नॉमिनेशन होंगे और इसके लिए पार्टियां पहले घोषित करेंगी अपने कैंडिडेट। जिनको चुनाव लड़ना है वो पार्टियों का भी इंतजार करेंगे और जिनको चुनाव लड़ना ही लड़ना है वो हो सकता है पार्टियों से बागी होकर के, निर्दलीय होकर के और या फिर अपने झंडे डंडे पे चुनाव लड़ें। मैं आपसे जो दो बार के हारने वाला congress का जिक्र कर रहा हूं और साथ में मैं आपको बता रहा हूं जिनको चुनाव लड़ना है, आप उसे कुछ यूं समझें कि मैंने एक वीडियो पहले भी आपके साथ शेयर किया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि पंद्रह ऐसे नेता हैं, चौदह से पंद्रह, कि जो लगातार दो बार चुनाव हारे congress के टिकट पर अलग अलग विधानसभाओं से, और इस चुनाव के अंदर उनकी फिर दावेदारी है। तो चौदह पंद्रह तो ऐसे नेता हैं कि जो एक ही विधानसभा से हारे दो बार। कुछ नेता ऐसे हैं कि जो अलग अलग विधानसभाओं से हारे, कुछ ऐसे हैं जो जिनके परिवार हारे, पिता हारे, पुत्र हारे, पुत्र वधू हारी, बेटे हारे, बेटियां हारी, ऐसे सब लोग हैं। मैंने आपसे कई वीडियोस में जिक्र भी किया है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं कि क्या इनके लिए बीच का कोई अल्टरनेट भी ढूंढा जाएगा। अगर वाकई ये वाला जो congress का फंडा चल रहा है कि जो लोग दो बार विधानसभा का चुनाव हार गए उन लोगों को कंसीडर ना किया जाए, उनको टिकट ना दिया जाए। हालांकि मैंने अपने कई वीडियो में आपसे पहले भी कहा है और आज फिर वही बात दोहरा रहा हूं कि वो तमाम राजनेता भी कह सकते हैं जिनका टिकट काटा जाएगा, वो भी कह सकते हैं कि अगर हम दो बार हारे तो congress भी तो दो बार हारी, यानी कि वो कह सकते हैं कि हवा का रुख हमारे खिलाफ था इसलिए चुनाव हार गए। जिन नामों को मैं आपसे कह कई बार कहता रहा हूं उनमें से कई लोग तो ऐसे हैं जो फ्रेशर थे, यानी कि उनको हार का ही मुंह देखना पड़ा, और कई ऐसे थे जो एक बार, दो बार, तीन बार, कई कई बार विधायक भी रह चुके हैं। मैं जो आपको बता रहा था कि क्या ऐसे नेताओं के लिए उनका कोई अल्टरनेट ढूंढा जाएगा और या फिर परिवार को ही एक तरफ दरकिनार किया जाएगा। क्या ये जो बात कही गई है कि दो बार चुनाव हारने वाले नेताओं को कंसीडर ना किया जाए, इस पर congress कितनी पक्की रहेगी, खरी रहेगी और इस बात को कितना अमल में लाया जाएगा? दरअसल आजकल नेताओं के बीच चर्चा है तो सिर्फ यही, congress के लिए जो नब्बे विधानसभा की सीटें हैं उनके लिए पच्चीस सौ से ज़्यादा लोगों ने अपना आवेदन किया है। कई विधानसभा सीटें तो ऐसी हैं कि जिन पर अस्सी अस्सी तक लोगों ने आवेदन किए हैं, अस्सी अस्सी, नब्बे नब्बे लोगों तक।
कई सीटें ऐसी हैं जहां पर दो तीन लोग भी हैं, जैसे भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब की किलोई विधानसभा सीट, वहां पर तो इकलौते हुड्डा साहब खुद ही हैं आवेदक, और कोई है ही नहीं। अगर होडल की बात करते हैं जहां से congress के प्रदेश अध्यक्ष इलेक्शन लड़ने की तैयारी में है, तो वहां पर दो लोगों ने आवेदन किया है। अगर हम पलवल ज़िले में बात करते हैं तो पलवल विधानसभा सीट के लिए तीन लोगों ने आवेदन किया है। फिर अगर मैं आपसे जिक्र कर लूँ हथीन और prithla vidhansabha का, तो यहाँ पर डेढ़ डेढ़ दो दो दर्जन लोगों ने ना आवेदन किया है। और prithla vidhansabha seat उस कैटेगरी में आ रही है जिसमें मैंने आपसे कहा कि एक नेता अगर दो विधानसभा चुनाव लगातार हार गया एक ही विधानसभा सीट पर, तो raghuvir singh tewatia जो congress के 2009 में विधायक रहे, prithla 2009 में ही अस्तित्व में आई और 2009 में raghuvir singh tewatia चुनाव जीते। 2014 के चुनाव में raghuvir singh tewatia को congress ने फिर टिकट दिया, सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला था, तो उस चुनाव में raghuvir singh tewatia तीसरे स्थान पर चले गए। 2019 का चुनाव आया, raghuvir singh tewatia को congress ने हैट्रिक टिकट दिया, तीसरी बार टिकट दिया। इस चुनाव में raghuvir singh tewatia निर्दलीय कैंडिडेट नैनपाल रावत से लगभग 16-17 हजार वोटों से हार गए। अब 2024 है, raghuvir singh tewatia इस चुनाव में भी सबसे मजबूत और सक्षम कैंडिडेट के तौर पर सामने आ रहे हैं। हालांकि 20 लोगों ने आवेदन किया है prithla vidhansabha के लिए congress के टिकट के लिए, लेकिन तमाम आवेदन करने वाले लोगों के बीच में कहीं एक सुगबुगाहट है कि raghuvir singh tewatia दो बार चुनाव हारे हैं, इसलिए उनका टिकट कट सकता है। लोगों के बीच ये चर्चाएं हैं कि क्योंकि वो दो चुनाव हार गए उनका टिकट कट सकता है। हमने भी इस बात पर लेकर के कुछ शोधन किया, कुछ मंथन किया, तो उससे एक बात दोस्तों और सामने आई, क्योंकि जब कभी चुनाव किसी के टिकट कटता है तो फिर उनका प्रयास होता है कि उनके परिवार में मिल जाए। हालांकि congress के कुछ लोग तो ऐसा कह रहे थे कि जो परिवार ही हारे हैं उनको ही कंसीडर ना किया जाए, लेकिन जो कैंडिडेट अकेला हारा है तो उस पर बात आ जाती है। तो क्या उस स्थिति में कहीं ऐसा कुछ होता है तो क्या फिर उनके परिवार में किसी को टिकट मिल सकता है? Raghuvir singh tewatia का मैं जिक्र खासकर इसलिए कर रहा हूं क्योंकि पलवल और फरीदाबाद जिले के अंदर चौधरी raghuvir singh tewatia एकमात्र ऐसे नेता हैं जो खुद लगातार दो बार चुनाव हारे। हालांकि इस कैटेगरी में महेंद्र प्रताप और विजय प्रताप जी भी आ सकते हैं। बड़खल विधानसभा से चौधरी महेंद्र प्रताप 2014 का चुनाव हारे और विजय प्रताप उनके जो बेटे हैं वो 2019 का चुनाव हारे। हथीन में आते हैं तो चौधरी जलेब खान 2014 में चुनाव हारे congress के टिकट पर और 2019 में उनके बेटे मोहम्मद इजराइल चुनाव हारे, चौधरी इजराइल मोहम्मद। अगर एक और सीट की बात आती है तो लखन सिंगला congress के नेता हैं, 2014 में वो बल्लभगढ़ की विधानसभा से हारे और 2019 में वो फरीदाबाद 89 से चुनाव हारे विधानसभा का ही। लेकिन मैं आपसे कह रहा था कि एक नेता एक ही विधानसभा सीट और दो हार, तो वो अकेले raghuvir singh tewatia हैं।
और इसलिए मैं कह रहा हूं कि क्या raghuvir singh tewatia, अगर कहीं उनके टिकट पर कोई खतरा बनता है तो क्या फिर उनके परिवार में किसी को देखा जा सकता है, उनके परिवार से किसी को टिकट दिया जाए? इस बात का सारा जिक्र इसलिए, और मैं आपको एक बात से जोड़ता चलूं कि raghuvir singh tewatia जी के दो बेटे हैं, तरुण तेवतिया और वरुण तेवतिया। तरुण तेवतिया उनके बड़े बेटे हैं और वो congress के अंदर प्रवक्ता के पद पर भी हैं, congress के यूथ जिलाध्यक्ष भी रहे हैं और वो काफ़ी सक्रिय रहते हैं। जो raghuvir singh tewatia के दूसरे बेटे हैं वरुण तेवतिया, उन्होंने वरुण एक गूंज के नाम से एक फाउंडेशन बनाया, एक संस्था बनाई और उसके तहत काम करते रहे। वरुण तेवतिया दिल्ली से लेकर के और गांव की पगडंडियों तक, यानी कि सड़क से और संसद भवन तक, वो किसानों के हित की बात करते रहे हैं पिछले पाँच सात साल के दौरान में। वरुण एक गूंज के तहत वो सोशल वर्क भी करते थे और इसके साथ साथ उन्होंने पलवल जिले के किसानों के लिए आंदोलन किया और दिल्ली के अंदर उन्होंने जंतर मंतर और संसद भवन तक एक रोड शो किए, लोगों के पक्ष में, वहाँ पर किसानों के पक्ष में आंदोलन किए, सोशल एक्टिविटीज़ में रहते हैं। लेकिन अब पिछले लगभग एक डेढ़ महीने से मैं उनके देखता हूँ पोस्टर्स वगैरह जिसमें कि वो गांव-गांव में घूम रहे हैं और उन्होंने एक अभियान चलाया हुआ है सौ दिन सौ गांव, यानी कि prithla vidhansabha क्षेत्र में लगभग सौ गांव हैं, तो वो प्रतिदिन एक गांव में जा रहे हैं। और इसलिए इस चर्चा को मैं आपसे कर रहा हूं कि कहीं इस सब के पीछे वो तो नहीं कि अगर कहीं चौधरी raghuvir singh tewatia की टिकट पर कोई खतरा बने, दो बार विधानसभा चुनाव हारने की बात पर कोई बात आ जाए। और चौधरी रघुवीर सिंह के साथ एक बात और है कि जो उनके राजनीतिक विरोधी हैं वो एक बात और कहते हैं कि raghuvir singh tewatia जी आजकल शारीरिक रूप से भी थोड़ी प्रॉब्लम में रहते हैं, अस्वस्थ भी रहते हैं। हालांकि मैंने उनके इंटरव्यू भी देखे हैं कुछ स्थानों पर और उनको कुछ स्थानों पर प्रचार करते भी देखा है, लेकिन जो बात चलती है तो दूर तक जाती है। तो दरअसल इसको अगर सब तरीके से मैच किया जाए कि दो बार चुनाव हारना, उनके विरोधियों का उनके स्वास्थ्य के बारे में बात करना, और तीसरी बात उनके पुत्र वरुण तेवतिया का महापड़ाव जो गांवों में चल रहा है उस सबको देखते हुए जहन में एक सवाल तो आता है कि कहीं कुछ चल तो नहीं रहा। और यही सवाल मैं आप पर छोड़ रहा हूं। सबसे बड़ा सवाल कि क्या congress का जो फॉर्मूला है दो बार चुनाव हारने का, कहीं raghuvir singh tewatia उसकी जद में तो नहीं आ जाएंगे? अगर कुछ ऐसा होता है तो क्या raghuvir singh tewatia अपने किसी पुत्र के लिए पैरवी कर सकते हैं? और अगर raghuvir singh tewatia अपने किसी पुत्र के लिए पैरवी करते हैं विधानसभा चुनाव की टिकट की, तो फिर वो वरुण तेवतिया होंगे या तरुण तेवतिया? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें deshrojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।